शहरीकरण की वजह से मकान जो हैं वो अभी बहुत छोटे छोटे साइज़ के बन रहे हैं। और बहुत से लोग हैं जिनके अपने घर के अंदर गाड़ी खड़ी करने की जगह नहीं होती है। यानी कि अगर बाइक है, स्कूटर है, स्कूटी है, एक्टिवा है, कोई भी टू व्हीलर आपके पास गाड़ी है या फोर व्हीलर गाड़ी है, आप उसको घर के अंदर नहीं खड़ा कर सकते। आपकी ये मजबूरी है कि घर छोटा होने के कारण आपको वो गाड़ी जो है घर के बाहर खड़ी करनी पड़ रही है। और कई बार ऐसा होता है कि कुछ शरारती लोग गाड़ी के, बाइक के या फिर स्कूटर की या फिर आपकी फोर व्हीलर के सीट कवर को फाड़ देते हैं या फोर व्हीलर के कांच को फोड़ के चले जाते हैं। तो ऐसा अमूमन बहुत से लोगों के साथ होता है और वो इसको एक छोटी सी बात मानकर और इसको इग्नोर कर देते हैं। लेकिन ये एक छोटी सी बात नहीं होती है और आपको इसको इग्नोर नहीं करना है। अगर आप चाहते हैं कि आप ऐसी छोटे मोटे जो अपराध होते हैं इसके अंतर्गत आप किसी को पनिशमेंट दिलाएँ, तो आज का हमारा वीडियो जो है वो उसी से संबंधित है। आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से ये बताएंगे कि कोई अगर आपकी गाड़ी के सीट कवर फाड़ दे, कोई आपकी गाड़ी को के अगर पंचर को टायर कर दे, या आपके स्कूटर का सीट कवर फाड़ दे, या फिर आपकी कोई अंगूठी को नदी नाले में फेंक दे, या आपका कोई दस्तावेज है उसको वो नष्ट कर दे, तो इन सारी कंडीशनों में आप जो है एफआईआर को दर्ज करा सकते हैं। और ये एफआईआर दर्ज आप भारतीय दंड संहिता की धारा 425 और धारा 426 के अंतर्गत दायर करवा सकते हैं। तो इस वीडियो को देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही साथ लेटेस्ट अपडेट के लिए बेल आइकन को क्लिक कर दें। तो दोस्तों, मैं डॉक्टर इरशाद खानम, आज का विषय हमारा है भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत जो धारा 425 और धारा 426 दे रखी है, जिसके अंतर्गत रिष्टि के अपराध के बारे में बताया गया है, उसी को मैं आज आपको पढ़ाऊंगी। भारतीय दंड संहिता की धारा 425 एवं 426 तक रिष्टि के अपराध के संबंध में विस्तार से विवरण दिया गया है एवं उसमें दंड के प्रावधान भी दिए गए हैं। यह कुछ ऐसे अपराध हैं जो भारत में सबसे ज़्यादा होते हैं, जो रिष्टि के अपराध हैं वो भारत में सबसे ज़्यादा होते हैं, लेकिन पुलिस थानों में इसके खिलाफ रिपोर्ट दर्ज नहीं की जाती है। क्यों? क्योंकि।
इसके बारे में लोगों को जानकारी नहीं होती है। कभी कोई पीड़ित पुलिस थाने पहुँच जाता है तो पुलिस किसी अन्य धारा में इस मामले को दर्ज कर लेती है। आपकी बाइक या फिर स्कूटर के सीट कवर को फाड़ देने से लेकर आपके आवश्यक दस्तावेजों को नष्ट करने तक और आपकी अंगूठी नदी नाले में फेंक देने से लेकर आपके घर तक पहुँचने वाले रास्ते को जाम कर देने तक सभी प्रकार के ऐसे अपराध जो आम मनुष्य को तंग करने के लिए किए जाते हैं, वह रिष्टि का अपराध कहलाते हैं। क्या है रिष्टि का अपराध? रिष्टि को अंग्रेजी भाषा में मिसचीफ अर्थात नुकसान, हानि या क्षति कहा जाता है। भारतीय दंड संहिता में रिष्टि का अपराध किसी व्यक्ति को नुकसान, हानि या क्षति पहुंचाने से नहीं होता है। रिष्टि का अपराध व्यक्ति की चल अचल संपत्ति को हानि पहुंचाने से होता है। देखिए, रिष्टि को अगर हम इसका समझे कि रिष्टि का अपराध क्या होता है तो एक अंग्रेजी वर्ड से रिष्टि शब्द को लिया गया है मिसचीफ, जिसका मतलब होता है कि नुकसान होना या कि हानि होना। अब यहाँ पर किसी व्यक्ति के नुकसान की बात नहीं हो रही है। रिष्टि का मतलब ये नहीं है कि किसी व्यक्ति के शरीर को कोई चोट पहुँचाना या किसी व्यक्ति को किसी प्रकार का नुकसान पहुँचाना। यहाँ रिष्टि का मतलब है किसी व्यक्ति की चल और अचल संपत्ति को हानि पहुँचाना या कोई संपत्ति को इस तरह से नुकसान पहुंचाना कि उसके मूल्य में कोई कमी आ जाए तो वो कहलाती है रिष्टि का अपराध। जैसे चल अचल संपत्ति में किसी के स्कूटर का कवर फाड़ देना, किसी आ, एक मतलब किसी टू व्हीलर गाड़ी की सीट को फाड़ देना, किसी व्यक्ति की संपत्ति है न, मतलब उसके पास एक अंगूठी है, वो अंगूठी लेके उसको हमने फेंक दी, कोई कागज़ है उसका पेपर है, मान लो कि उसका प्रॉपर्टी की कोई स्लिप है, हमने उसको लेके फाड़ दी, जला दी, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो इसके अंदर नुकसान मतलब जो नुकसान पहुंचा रही है उसकी संपत्ति को, वो रिष्टि कहलाती है। या हमने ये सब कुछ भी नहीं किया, लेकिन हमने क्या करा कि किसी का एक मकान है और उस मकान की कीमत जो है वो मान लीजिए कि मकान की कीमत दस लाख रुपए है, लेकिन किसी व्यक्ति ने क्या करा कि उस मकान के पास में कोई ऐसी शॉप डाल ली जिसकी वजह से उस मकान की जो कीमत है वो कम हो गई, तो ये भी कहलाएगा रिष्टि का अपराध।
भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा 425 क्या कहती है रजिस्ट्री के बारे में? धारा 425 रजिस्ट्री के अपराध की परिभाषा को स्पष्ट करती है और उपयुक्त धारा के अनुसार रजिस्ट्री करने वाले व्यक्ति के अंदर निम्न आवश्यक तत्वों का होना ज़रूरी होता है। पहला, आरोपी ने किसी संपत्ति को जानबूझकर नष्ट किया हो या संपत्ति की स्थिति में कोई परिवर्तन किया हो। सेकंड, अगर आरोपी के कारण किसी संपत्ति के मूल्य में कोई कमी आ गई हो या उसकी उपयोगिता में कोई कमी आ गई हो। तीसरा, आरोपी ने किसी जनता को या किसी व्यक्ति विशेष को उसकी वैध संपत्ति को हानि पहुँचाने से नुकसान पहुँचाया हो तो ये सब कहलाता है रजिस्ट्री का अपराध। तो रजिस्ट्री का अपराध के ये तीन रीज़न हो गए हैं, ये आवश्यक तत्व हैं जो रजिस्ट्री को साबित करेंगे। पहला, व्यक्ति की संपत्ति को जो नुकसान पहुंचाना है वो जानबूझकर पहुंचाया हो या फिर उसकी संपत्ति में कोई परिवर्तन किया हो। दूसरा, परिवर्तन इस प्रकार का किया हो कि उसकी जो उपयोगिता है या उसका जो मूल्य है वो कम हो जाए, या फिर आरोपी जो है जनता को या किसी विशेष व्यक्ति को उसकी वैध संपत्ति को उसने हानि पहुंचाई हो, तो ये तीन तत्व अगर सम्मिलित होंगे तो वो कहलाएगा रजिस्ट्री का अपराध। इसको एक एग्जाम्पल से हम और अच्छे से समझ लेते हैं। रमेश नामक व्यक्ति है, उसको लोन चाहिए, वो किसी बैंक से या किसी अन्य संस्था से लोन लेता है और स्टाम्प पर ये शपथ देता है कि यदि वह लोन के पैसे को नहीं लौटाएगा तो उसकी संपत्ति जो भी है वह बैंक या संस्था अपने कब्ज़े में कर लेगी। लेकिन रमेश पैसे लेने के बाद जो शपथ पत्र के कागजात थे उनको जला देता है। तो यहाँ पर रमेश ने क्या किया, रजिस्ट्री का अपराध किया। सेकंड देखते हैं उदाहरण, अगर राम नामक व्यक्ति श्याम की कोई अंगूठी जानबूझकर नदी में फेंक देता है तब राम ने श्याम की संपत्ति को नुकसान पहुंचाया है। यहाँ राम ने क्या किया है, रजिस्ट्री का अपराध कारित किया है। तो ये दोनों एग्जाम्पल से जो रजिस्ट्री का अपराध है वो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। इससे संबंधित एक केस भी हम देख लेते हैं, सुखसी बनाम सम्राट। आरोपी के नाम डाक द्वारा एक रजिस्ट्री पत्र आया। पोस्ट मास्टर ने उससे पत्र लेकर उसकी पावती यानी कि रसीद पर हस्ताक्षर करने के लिए कहा।
लेकिन उसने हस्ताक्षर करने की बजाय पावती रसीद को, जो रसीद की पावती थी उसको फाड़ दी और उसके टुकड़े टुकड़े करके ज़मीन पर फेंक दिए। तो न्यायालय द्वारा ये विनिश्चित किया गया कि जो पोस्ट रसीद थी वो डाकघर की संपत्ति थी और डाकघर की संपत्ति होने के कारण आरोपी ने रजिस्ट्री का अपराध कारित किया था। अब हम देख लेते हैं इसका दंड। भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा 426 के अंतर्गत दंड का प्रावधान किया गया है। इस धारा के अंतर्गत कम से कम गंभीर रजिस्ट्री के अपराध के लिए दंड का प्रावधान किया गया है। कम गंभीर वाली रजिस्ट्री का अपराध समझौता योग्य होता है। ये अपराध असंज्ञेय एवं जमानती होता है, यानी कि इसकी जमानत हो जाती है और इनकी सुनवाई का अधिकार किसी भी मजिस्ट्रेट को होता है। पनिशमेंट तीन माह की कारावास या जुर्माना या दोनों से दंडित किया जा सकता है। अब इसमें एक स्पेशल नोट लिख रही हूँ और वो नोट इसलिए लिख रही हूँ कि इस धारा के अंतर्गत रजिस्ट्री के अपराध का दंड जो है वो सामान्य यानी कि कम गंभीर नुकसान क्षति से है। अगर कोई गंभीर अपराध किया जाएगा रजिस्ट्री से संबंधित तो उसका दंड जो है वो अलग होगा। यह तीन माह की कारावास और जुर्माना केवल एक सामान्य अपराध के लिए या एक सामान्य रजिस्ट्री के लिए जो कम गंभीर रजिस्ट्री के अपराध है उनके लिए है। जैसे वैसे ही जैसे कि सीट फाड़ देना, कांच फोड़ देना या फिर कोई डॉक्यूमेंट्स को जला देना या घर के बाहर रास्ते को रोक देना, ये मामूली सा रजिस्ट्री का अपराध। अगर ये छोटे अपराध हैं तो तीन माह की सज़ा है, लेकिन अगर गंभीर रजिस्ट्री का अपराध होगा तो फिर उसके दंड का प्रावधान भी अलग होगा। तो दोस्तों, मैं ये आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर पसंद आता है तो आप लाइक कमेंट्स करिएगा और साथ ही साथ अधिक से अधिक इसको शेयर भी करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।